हाथ यो के सबसे बड़ा किकेवल दो ही परजाती जी वी थे दोस्तों कि एक Alipan दूसरा्य है लॉक्सो डॉन्टा इसके लावा एक और पर जाती मंप्स्त थी जो अब विलुप्त हो चुकी है और एलिप्स पर जाती अफ्रीका में पाई जाती है और लॉक्सो डॉन्टा भारत में पाई जाती है हाथी संसार का सबसे भारी स्थल जीव है आम तोर पर इसका वजन 10,000 किलो होता है कुछ बहुत बड़े हाथियों का वजन 32,000 किलो तक भी हो सकता है आई जानते हैं कुछ रोचक तथ हैं के बारे में हाथियों के बारे में वरतमान समय में हाथियों की दो ही पर जाती है जैसे से पदा चलाया है कि आज से पांच करोड साल पहले हाथियों की करीब 170 परजातिया पाई जाते थी यह जीवाशम अस्टेलिया और एंटार्टिका को छोड़ कर सभी महादीपों में पाए गए हैं 170 परजातिया होती थी अभी दो ही बची ही हाथी लेट कर नहीं वलकि खड़ कि खड़े ही सोते हैं Hence कि दिन में ज्र ai तर चार छार से लिए सवाच फांच गंडे तक ही सोते हैं सूते हैं हाथी एकलोता जानुहर है जिसके चार गुटने होते हैं और वहे कुद नहीं सकता है दोस्तों मादा हाथी है कि हर साल हर चार साल में एक बàच्चों को जन देती सिर्फ एक परतिशती है नव जन में हाथी की लंबाई 83 सेंटीमेटर और वजन 112 किलोग्राम तक होता है हाथी के शरीर का सबसे मुलायम हिस्सा सोफ्ट जो हिस्सा है वो कान के पीछे का होता है जिसको नकूले बोलते हैं हाथियों को समालने वाले हमंत पै अपने पैरों एक हाथी की चंबडी लगबग एक इंच मोटी होती है हाथी अपने सूंड से फरस पर इस चोटा सिक का भी उठा सकता है वैसक अफ्रीकन हाथी की लंबाई 13 फिट तक हो सकती है जबकि भारती हाथी की लंबाई 10 फिट तक बढ़ती है अफ्रीकन हाथियों के कान अवसा सत्तर साल तक होता है जूड का नेतर भी बड़े उमरके नरमादा हाथी करते हैं हाथी के दाथ उसके जीवनकाल के दोरान ही बढ़ते है हाथी की सूंड उपर होट और नाक के जूड़ी होती है जानुरों में हाथियों का दिमाग सबसे बड़ा होता है नर हाथी 12-15 साल की आयों के बीच जुन्ड छोड़ देता है इस वीडियो में इतना ही दोस्तों मिलेंगे किसी और वीडियो अभी के लिए नमस्कार